Hello दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Sadda food Adda में। आज मैं बना रहा हूं बैंगन का भरता। तो आइए देखते हैं बैंगन का भरता बनाने के लिए हमें क्या क्या सामग्री चाहिए। ये 2 बड़े बैंगन ले लिए हैं, इनको धो करके साफ़ कर लिया है। एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है, इसको हल्का हल्का कट कर लिया है। एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है, इसको भी काट लिया है। मटर ली है, 2 से 3 हरी मिर्च ली है, इनको छोटा छोटा कट कर लिया है। ये लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, ये मैंने घर पे ही बनाया है। घर पे जो है ज़्यादा अच्छा बनता है, बाहर वाले में इतना स्वाद नहीं आता। और ये लिया है हरा धनिया, ये धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी पाउडर, जीरा। चलिए शुरू करते हैं बैंगन का भरता बनाना। सबसे पहले हमने जो बैंगन लिए थे उनको भून लेंगे। आइए भूनते हैं बैंगन को। सबसे पहले गैस ऑन करें और गैस का फ्लेम मीडियम रखें। और ये हमने जो बैंगन लिया था इसको भूनते हैं। अब बैंगन को जो है बीच बीच में पलटते रहें आप, पलटने से जो है चारों तरफ से अच्छे से सिक जाएगा। देखिए बैंगन हमारा भुनना शुरू हो गया है। और याद रहे कि बैंगन को बीच बीच में ज़रूर चलाते रहें, नहीं तो एक ही तरफ से भुन जाएगा, दूसरी तरफ से कच्चा रह जाएगा। ये बैंगन का आधा हिस्सा भी है, आगे से इसको भी रोस्ट कर लें। दोनों बैंगन हमने भून लिए हैं। अब बैंगन को 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे, इनको बिल्कुल ठंडा करना है, उसके बाद इसको साफ़ करेंगे। बैंगन ठंडे हो गए हैं, अब बैंगन को साफ़ कर लेते हैं। अब इसको अच्छे से मैश कर दें। बैंगन हमारे अच्छे से मैश हो गए हैं। चलिए अब शुरू करते हैं बैंगन का भरता बनाना। अब हम कढ़ाई रख देंगे और फ्लेम जो है गैस का मीडियम रखें और कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने दें। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। आप 4 चम्मच तेल की डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए थोड़ा छोड़ दें। तेल गर्म हो गया है। अब इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। प्याज जो हमने लिए थे वो प्याज डाल देंगे।
प्याज को 1 मिनट तक भून लें और 1 मिनट प्याज भूनने के बाद फिर इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। प्याज को भूनते हुए 1 मिनट हो चुकी है। अब इसमें जो हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया था इसको डाल देंगे। अब प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट और हरी मिर्च को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनते रहेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब जो हमने टमाटर लिया था वो टमाटर इसमें डाल देंगे। नमक डालेंगे इसमें। नमक मैं इसलिए डाल रहा हूँ जिससे कि ये टमाटर जो है सॉफ्ट हो जाएं। प्याज और टमाटर को अच्छे से मिला दें। 2 से 3 मिनट के लिए हम ये टमाटर जो डाले हैं इनको 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे ये सॉफ्ट हो जाएं अच्छे से। टमाटर हमारे अच्छे से मैश हो गए हैं। अब जो हमने मसाले लिए थे एक एक करके वो मसाले डालेंगे। 1.5 चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। और नमक आप डालें अपने टेस्ट के अनुसार। और याद रहे कि नमक हमने टमाटर में भी डाला था टमाटर को मैश करने के लिए। हम मसालों को अच्छे से मिला लें आपस में। मसाला हमारा अच्छे से मिल गया है। अब जो हमने मटर ली थी मटर डाल देंगे। और ये मटर जो है मैंने पहले ही बॉईल कर ली थी, तो आप चाहें तो इसमें सीधा भी डाल सकते हैं और बॉईल करके भी डाल सकते हैं। भरते के लिए हमारा मसाला तैयार है। अब जो हमने बैंगन लिए थे उनको मैश किया था वो बैंगन डाल देंगे। मसाले को और बैंगन को अच्छे से अब मैश कर लें, आपस में मिक्स कर लें अच्छे से।
इसको हमने अच्छे से आपस में मिक्स कर लिया है। अब गैस के फ्लेम को फुल करके इसको हम 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। भरते को हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें जो हमने हरा धनिया लिया था वो हरा धनिया डाल देंगे। धनिया को भरते के साथ अच्छे से मिक्स कर ले। भरता हमारा तैयार है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसको प्लेट में निकाल लेंगे। बैंगन के भरते की मेरी recipe आपको कैसी लगी ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. अब मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक बढ़िया recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.